तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे और आप सभी का welcome है आज की इस वीडियो में। बात करेंगे मार्केट की करंट सिचुएशन के बारे में, क्या हाल चल रहे हैं और क्या bitcoin का लेवल चल रहा है, क्या इथीरियम का लेवल चल रहा है और क्या अपडेट्स आ रही हैं वो भी कवर करेंगे। अगर आप अभी bitcoin के लेवल को देखोगे तो 21,160 के लेवल पे bitcoin चल रहा है, मतलब 21,000 का जो लेवल है उसको फिर से टच कर लिया bitcoin ने। अभी तक हो क्या रहा था कि 21,600 को भी टच किया, कई बार 21,000 को टच किया, लेकिन लेवल क्या था 21,000 पे टिक नहीं पा रहा था। तो हो सकता है इस बार भी वैसा ही सेम हमको देखने को मिले कि 20,700 800 पे हम फिर से वापस आ जाएं, लेकिन कहीं ना कहीं bitcoin में एक बड़ा जंप लग सकता है, ठीक है। उसके लिए आपको थोड़ा सा वेट भी करना पड़ सकता है, है ना। मार्केट में करेक्शन भी देखने को मिल सकती है, तो तैयार रहिएगा। कोई भी अगर बैड न्यूज़ आती है, जैसे आपने देखा कि जेनेसिस का आज एक बैड न्यूज़ आया, असर तो अभी तक फ़िलहाल मार्केट पे देखने को नहीं मिला, लेकिन देखने को मिल सकता है। अगर और कोई बैड न्यूज़ आती है तो वो मार्केट को बैडली इम्पैक्ट भी कर सकती है। तो 21,000 पे चल रहा है bitcoin, 289 पे चल रहा है बी एन बी कॉइन, इथीरियम चल रहा है 1563 डॉलर के ऊपर, और सोलाना की बात करें तो 21 डॉलर्स, shiba inu की बात कर लें तो 0.4 टाइम 0 1148 की सीरीज़ चल रही है, और मैटिक चल रहा है 3% ग्रीन के अंदर। अगर हम थोड़ा गेनर लिस्ट के ऊपर चलें तो यहाँ पे एटीएम कॉइन जो एक फ़ैन टोकन है वो सबसे ऊपर चल रहा है। दो दिन पहले भी ये अच्छा पंप कर रहा था, टू टू थ्री डेज पहले, है ना। और अगर अभी आप देखोगे यहाँ पे हुक कॉइन चल रहा है 22% ऊपर। इसके अलावा हुक चल रहा है थर्ड सेकंड नंबर पे, मैजिक चल रहा है, मैजिक कॉइन भी काफ़ी अच्छा पंप कर रहा है 21% तक। उसके बाद नेक्सो, जो इतनी सारी प्रॉब्लम्स हो रही हैं नेक्सो के साथ, पुलिस रेड भी हुई नेक्सो के ऊपर बुल्गारिया में, और साथ के साथ इतना बड़ा फाइन लगाया गया है ना, काफ़ी बड़े मिलियंस डॉलर्स का। और उसके साथ साथ यहाँ पे टॉन कॉइन चल रहा है, और टोर्नेडो कैश 14%, आरपीएल रॉकेट पूल जो कल लिस्ट हुआ है वो भी इस लिस्ट के अंदर आ चुका है, मतलब जो नई लिस्टिंग रॉकेट पूल की हुई थी। तो ये हैं आज के कुछ टॉप गेनर्स। सबसे पहले हम बात करेंगे मियामी के मेयर के बारे में। इन्होंने अपनी जो सैलरी है वो bitcoin में लेना स्टार्ट किया था, आपको पता है, उस टाइम भी हमने अपडेट आपको किया था। अब ये क्या कह रहे हैं कि मियामी के जो मेयर हैं से salary increased since he began earning bitcoin despite bear market, है ना। तो इनकी सैलरी क्या हो गई है, इंक्रीज हो गई है। Sometimes people misunderstand that you are buying it Every two weeks. You are buying it in the fluctuation. Since I bought it और since I started taking my salary in bitcoin, है ना, जब से सैलरी bitcoin में लेना स्टार्ट किया माई सैलरी इज अप, तो सैलरी क्या हो गई है, बढ़ गई है। ये खुद मायामी के मेयर कह रहे हैं और बड़े मायने हैं कि bitcoin में जब से सैलरी लेनी स्टार्ट की है सैलरी भी बढ़ चुकी है। बहुत बड़े मायने इस अपडेट के। नेक्स्ट हम बात करेंगे, this report says crypto is second most on crypto on asset by women. अगर आप यहाँ पे देखोगे, women in today time still do not own traditional asset, है ना, due to the lack of broader adoption, but this is not the case with crypto. A report of eToro suggest, और eToro सजेस्ट की तरफ से एक रिपोर्ट आई है और ये रिपोर्ट क्या बता रही है, retail investor beat showed that cryptocurrency happen to be the second most owned asset by women after fiat currency और कैश। मतलब अगर आप देखोगे सेकंड मोस्ट ऑन एसेट है अगर हम बात करते हैं विमेन्स की जहां तक, है ना। और overall global ownership ownership increasing from just 36% to 39% in a quarter, है ना। और despite that the adoption of this particular asset class grew substantially among women, है ना। तो विमेन का जो इंटरेस्ट है क्रिप्टो के अंदर वो हमको कहीं ना कहीं देखने को मिल रहा है अगर हम इस रिपोर्ट की माने तो। और ये रिपोर्ट बताती है, the report shows that women ownership digital asset rose from 29% in the third quarter of twenty twenty T, twenty twenty two, मतलब 2022 का तीसरे क्वार्टर के अंदर दो उनतीस परसेंट मतलब बढ़ गया था ऑनरशिप की, जहाँ तक बात करते हैं विमेन के अंदर क्रिप्टो ऑनरशिप की, है ना। और 34% in the last quarter of 2022। तो पिछले दो क्वार्टर के अंदर भैया बढ़ता हुआ दिखा है नंबर, और कहीं ना कहीं अब विमेंस जो है इंटरेस्ट ले रही हैं क्रिप्टो में, ये देखने को हमको मिल रहा है अगर हम ई टोरो की इस रिपोर्ट को माने तो। नेक्स्ट हम बात करेंगे Binance पे के बारे में। Binance पे की जो है बहुत सारी पार्टनरशिप्स हो रही हैं और Binance Pay to provide a cryptocurrency mobile top up service, है ना। Binance Pay service partner with D T one, a B to B micro payment platform that facilitate cross border transfer and data bundle, gift card, mobile top up and game pins. तो यहाँ पे एक जो है पार्टनरशिप हुई है Binance पे के साथ, कह लीजिए Binance पे की कह लीजिए, किसके साथ, डेटा डी डी टी वन के साथ। और यहाँ पे सीधा सीधा जो है टॉप अप सर्विस जो है वो भी कहीं ना कहीं Binance से मिल सकती है। और this partnership will allow Binance customer to use service from Over the 600 global telecom provider in over the 150 countries. तो ये आप देखो इतना बड़ा बेनिफिट मिलने वाला है। अगर आप Binance यूज़र हो, Binance पे के ज़रिए आप जो है इस सर्विस का फ़ायदा उठा सकते हो। और 150 countries including AT&T, Saudi Telecom, Globe, AIS and more, है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको अब Binance पे के ज़रिए देखने को आप, आपको मिलने वाली हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे crypto users in Brazil, India set for boost from latest Samsung wallet roll out. तो सैमसंग के वॉलेट की यहाँ पे बात हो रही है और Samsung has announced the roll out of crypto wallet. हमने क्रिप्टो एक्सचेंज की भी बात की थी सैमसंग की, है ना। और ये जो क्रिप्टो वॉलेट है सैमसंग का in Brazil, India, India, Malaysia and 5 other countries में जो है रोल आउट किया जाएगा। और per an official, official, uh, Samsung release and a report from Brazil live coin, the firm will also unveil the service to users in Australia. और ये सर्विस उनको भी दी जाएगी जो यूजर्स को ऑस्ट्रेलिया में है, कनाडा में है, Hong Kong, Singapore and Taiwan. In the United States, Samsung Galaxy smartphone owner can already link their Samsung wallet to their coin, Coinbase account. तो इतनी सारी चीज़ें हो चुकी हैं, आप देखो यहाँ पे। और a similar service is also available for users of the Gemini crypto exchange. और अब जो है सैमसंग का वॉलेट साथ के साथ सैमसंग की क्रिप्टो एक्सचेंज भी आपको मार्केट में दिखेगी जल्दी ही 2023 में, 2022 में अनाउंसमेंट कर दी थी, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे साइतामा के बारे में। पिछले 24 घंटे में अगर आपने साइतामा में इन्वेस्ट किया होता तो आपको 60% यहाँ पे प्रॉफिट मिल गया होता। तो 60% यहाँ पे जो है प्राइस बढ़ चुके हैं किसके, साइतामा के पिछले 24 घंटे में। और अगर हम 14 दिन का चार्ट देख लें तो यहाँ पे 164% और पूरा पूरा 2 महीने की बात कर लें या एक महीने की बात कर लें तो 200% तक जो है प्राइस ऊपर बढ़ चुके हैं। चार्ट आप देखो सीधा एक बुर्ज खलीफा 60% का साइतामा ने यहाँ पे बना के दिया और काफ़ी टाइम के बाद ये हरियाली हमको देखने को मिल रही है, अ, साइतामा के प्राइस के अंदर। नेक्स्ट हम बात करेंगे कॉइन बेस के ऊपर एक नई लिस्टिंग हुई है और वो लिस्टिंग हुई है कावा की। जी हाँ, कल आपने देखा भी होगा कावा काफ़ी अच्छा पंप कर रहा था और Kava USD trading pair is now in full trading mode on Coinbase exchange, Coinbase Pro and advance trade. और एक नई लिस्टिंग होती हुई कॉइन बेस के ऊपर कावा की, है ना। नेक्स्ट हम बात करेंगे एप्टोस के बारे में और बात करना बड़ा ही ज़रूरी है। 15 दिन पहले हमने एक वीडियो बनाया था दो कॉइन सजेस्ट किए थे आपके लिए, लेकिन उनमें से आज दूसरा कॉइन भी बहुत अच्छा पंप कर रहा है जो एच एफ टी है, हैश फ्लो, और एक पहला जो कॉइन था वो था एप्टोस। और एप्टोस की परफॉर्मेंस क्या रही है पिछले पंद्रह दिन में, मुझे लगता है चार्ट देख के समझ गए होंगे। अगर आप एक दिन का भी चार्ट देखोगे, 600 से लेके 613 रुपीज़ से लेके प्राइस कहाँ तक चला गया, 729 रुपीज़ तक, 700 रुपये को भी क्रॉस कर चुका है यहाँ पे एप्टोस का प्राइस। और अगर आप वन वीक का चार्ट देखोगे यहाँ पे 536 से 729, और अगर मैं वन मंथ का चार्ट देख लूँ तो दो सौ पचास रुपये का कॉइन 750 पे जाने की तैयारी यहाँ पे कर रहा है। आप खुद इमेजिन कर सकते हो उस टाइम अगर एक एंट्री आपने बनाई होती है एप्टोस के अंदर तो डेफिनेटली आज कहीं ना कहीं बहुत अच्छे प्रॉफिट के अंदर होते, बहुत ही ज़्यादा अच्छे प्रॉफिट में होते। और एप्टोस कहीं ना कहीं रुकने का जो नाम है वो नहीं ले रहा है इस टाइम पे। नेक्स्ट हम बात करेंगे कॉइन मार्केट कैप के ऊपर ट्रेंड होने वाली cryptocurrencies के बारे में। पिछले अगर आप कुछ दिन से नोटिस करोगे, जब से शिबेरियम की एक हवा मार्केट में चल रही है ना आने की, और अनाउंसमेंट भी हो चुका है, तो shiba inu बहुत ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है। और अगर आप देखो ट्रेंडिंग लिस्ट के अंदर what are the trending cryptocurrencies on coin market cap, है ना, bitcoin से भी पहले जो ट्रेंड कर रहा है shiba inu, उसके बाद bitcoin है, उसके बाद बाकी की cryptocurrencies हैं, तो काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है shiba inu coin market cap पे। लास्ट एंड फाइनल में हम बात करेंगे एजिक्स कॉइन की। एजिक्स जो बार बार आपको पंप देखने को मिलता है, मैक्सी ग्लोबल ने जो है यहाँ पे एजिक्स को अपने प्लेटफॉर्म पे लिस्ट कर दिया। जी हाँ, A G I X U S D T का जो पेयर है वो ऐड हो चुका है और एक नई लिस्टिंग हो चुकी है एजिक्स की मैक्सी ग्लोबल के ऊपर। तो आज की इस वीडियो करते हैं यहीं पे एंड। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा, कोई क्वेश्चन कोई सवाल है पूछ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम Twitter के लिंक हैं, ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। और किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हैं हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।